तो आज हम बात करने वाले एक काफी यूनिक टॉपिक के बारे में। अगर आप लोगों ने ड्रैगन बॉल यूनिवर्स में goku के कैरेक्टर को देखा है तो आपको ये बात पता होगी कि goku कितना ज्यादा पावरफुल है और इसके साथ कई सारे पावरफुल कैरेक्टर्स को हम लोग कंपेयर कर चुके हैं। और आज की हमारी इस वीडियो में हम goku के साथ कंपेयर करने वाले पूरी Justice league की टीम को। अगर आप लोगों ने डीसी यूनिवर्स को फॉलो किया तो आपको ये बात पता होगी कि Justice league की जो टीम है, इस टीम के अंदर कई ऐसे कैरेक्टर है जो कि गॉड लेवल की पावर को होल्ड करते हैं, जिसकी वजह से आज की हमारी इस वीडियो में हम बात करने वाले Goku vs Justice league की Battle के बारे में और देखने वाले कि Justice league की टीम में ऐसे कौन कौन से मेंबर है जो कि goku को नॉकआउट कर सकते हैं और goku किन किन कैरेक्टर को नॉकआउट कर सकता है। तो अगर आप लोग भी ये सारी चीजें जानना चाहते हो तो इस वीडियो को एंड तक देखना। अगर आपको वीडियो में कुछ भी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करके हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको फ्यूचर में ऐसी और भी अमेजिंग वीडियो देखने को मिलती रहे। तो जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहले मैं आप लोग को सैयन यानी कि goku की पावर के बारे में डिटेल में एक्सप्लेन कर देता हूं ताकि आप लोग को आइडिया लग जाए कि goku का पावर लेवल है क्या, और उसके बाद Justice league के एक एक मेंबर को हम लोग goku के साथ कंपेयर करेंगे। तो देखो, goku की स्टोरी के बारे में हमें डिटेल में बताया गया था कि ड्रैगन बॉल यूनिवर्स में ये बंदा एक सैयन स्पीसीज से बिलोंग करता है और बाद में ये अर्थ पे आके रहने लग जाता है, जहां पे अपनी ट्रेनिंग को अंजाम देता है, जिसके बाद इसकी जो पावर लेवल है वो धीरे धीरे इतनी ज्यादा इंक्रीज हो जाती है कि इसकी स्ट्रेंथ इतनी ज्यादा है कि ये बंदा अपनी स्ट्रेंथ का यूज करके पूरी सिटी को कुछ ही सेकंडों में डिस्ट्रॉय कर सकता है। और इसकी बॉडी की ड्यूरेबिलिटी लेवल इतनी ज्यादा है कि पावरफुल से पावरफुल अटैक भी इसका ज्यादा कुछ बिगाड़ नहीं पाते और इसकी जो बॉडी है वो अपने आप को काफी तेजी से रिकवर कर लेती है और ये बंदा अपने नॉर्मल ट्रांसफॉर्मेशन में साउंड से भी ज्यादा तेजी से ट्रेवल कर सकता है। इसके अलावा इसके पास हमें टेलीपोर्ट होने की पावर देखने को मिली है और ये काफी तेजी से फ्लाई कर सकता है। और सैयंस के पास पावर होती है कि ट्रेनिंग करके ये बंदे अपने ट्रांसफॉर्मेशन को भी चेंज कर सकते हैं, जैसे कि सुपर सैयन वन, टू, थ्री, या फिर इनके पास और भी कई सारे ट्रांसफॉर्मेशन है, जैसे goku के पास है सैयन गॉड की पावर और इसके पास एक अल्ट्रा इंस्टिंक्ट फॉर्म भी है, जिसकी वजह से इसकी पावर लेवल जो है काफी ज्यादा इंक्रीज हो जाती है और ये बंदा कुछ भी कर सकता है। और इसके जो अटैक्स है वो इतने फास्ट हो जाते हैं कि सामने वाले बंदे को दिखाई भी नहीं देते। तो ये सब थी goku की पावर। अब एक एक करके हम Justice league के मेंबर्स को इसके साथ कंपेयर करते हैं। सबसे पहले हम लोग बैटमैन को इसके साथ कंपेयर करते हैं। देखो, बैटमैन के बारे में आपको ये बात पता होगी कि बैटमैन एक ऐसा कैरेक्टर है जिसके पास कोई सुपर पावर नहीं है। ये बंदा अपनी टेक्नोलॉजी का यूज करके कई सारे पावरफुल कैरेक्टर्स के साथ Battle कर चुका है, उनके बारे में सब कुछ जानता है, इसलिए उनके साथ Battle कर पाता है। लेकिन जो सैयन यानी कि goku है, इसके बारे में बैटमैन कुछ नहीं जानता और इसकी जो टेक्नोलॉजी है यानी कि इसके जो वेपन्स है, ये सारे वेपन goku की बॉडी पे वेस्ट हो जाएंगे और यहाँ पे बैटमैन goku के अगेंस्ट कुछ नहीं कर पाएगा और goku कुछ ही सेकंडों में इसे हरा सकता है। इसके बाद जो कैरेक्टर वो कोई और नहीं बल्कि एक्वामैन है। एक्वामैन के बारे में काफी यूनिक चीजें हमें देखने को मिली है कि एक्वामैन जो है एक ऐसा क्रिएचर है जो कि ह्यूमन भी है और ये पानी में रहने वाला राजा भी है। ये बंदा पानी के अंदर सर्वाइव कर सकता है जितना चाहे उतना लंबे टाइम तक, और ये वाटर के बाहर यानी कि जमीन पे भी सर्वाइव कर सकता है। और इसके पास समुद्र में रहने वाले क्रिएचर्स को कंट्रोल करने की पावर है और इसके पास एक ट्राइडेंट है जिसकी वजह से इसकी पावर लेवल और ज्यादा बढ़ जाती है और पावरफुल अटैक कर सकता है और वाटर को कंट्रोल कर सकता है। इसकी बॉडी की ड्यूरेबिलिटी काफी ज्यादा, जिसकी वजह से इसकी बॉडी पे पावरफुल अटैक वर्क नहीं करते। एक मिसाइल का अटैक भी इसकी बॉडी पे किया गया था लेकिन इसकी बॉडी को ज्यादा डैमेज नहीं हुआ था। लेकिन अगर goku के साथ इसकी Battle होती है तो Battle के दौरान कुछ मिनटों के लिए ये बंदा goku के अगेंस्ट सर्वाइव कर सकता है। लेकिन जो goku के स्पीड वाले अटैक्स है उनकी अगेंस्ट ये बंदा सर्वाइव नहीं कर पाएगा और goku जो है कुछ ही मिनटों के अंदर अंदर इस कैरेक्टर को नॉकआउट कर देगा। लेकिन अगर आपको लगता है कि एक्वामैन यहाँ पे अपने क्रैकन को बुला सकता है और किसी और समुद्री जीव को बुला सकता है, तो आपको मैं बता दूं कि goku एक ऐसा कैरेक्टर है जो कि क्रैकन जैसे कैरेक्टर को भी अपनी कुछ परसेंट पावर का यूज करके नॉकआउट कर सकता है, वो भी कुछ मिनटों में। तो यहाँ पे इन दोनों कैरेक्टर में इजिली जो इस Battle को goku विन करेगा। अब बात करते हैं नेक्स्ट कैरेक्टर के बारे में। अब आता है साइबोर्ग। साइबोर्ग के पास हमें काफी यूनिक पावर देखने को मिली है कि बंदा किसी भी तरह की टेक को हैक करके पावरफुल अटैक कर सकता है। जैसे कि ये बंदा न्यूक्लियर वेपन्स को भी हैक कर सकता है, उनका जो अटैक है वो goku की बॉडी पे करा सकता है, लेकिन इसमें काफी टाइम लगता है। और ये चीज हमें कई बार देखने को मिली है कि साइबोर्ग को अपनी फुल पोटेंशियल के बारे में अभी तक नहीं पता, लेकिन जो इसकी बॉडी है वो अपने आप को अपग्रेड करती रहती है, यानी कि इसकी बॉडी काफी बार डिस्ट्रॉय हो चुकी है, लेकिन उसके बाद भी इसकी जो बॉडी है वो इसे कई बार अपग्रेड कर चुकी है। तो यहाँ पे अगर goku के साथ इसकी Battle होती है तो goku के अगेंस्ट हमारा जो साइबोर्ग है वो ज्यादा कुछ नहीं कर पाएगा, जबकि साइबोर्ग का जो कैरेक्टर है वो डीसी यूनिवर्स के अंदर एक काफी पावरफुल कैरेक्टर माना जाता है, क्योंकि इसके पास हर एक तरह की टेक्नोलॉजी को हैक करने की पावर है। लेकिन goku के जैसे कैरेक्टर के अगेंस्ट इसकी जो पावर है वो वेस्ट हो जाएगी, जिसके चलते हम लोग बोल सकते हैं कि साइबोर्ग को भी goku जो है कुछ ही मिनटों के अंदर नॉकआउट कर देगा। हो सकता है कि इसकी पूरी बॉडी को ही डिस्ट्रॉय कर दे। इसके बाद जो कैरेक्टर है वो कोई और नहीं बल्कि the flash है। फ्लैश के पास हमें स्पीड की पावर देखने को मिली है और ये काफी तेजी से दौड़ सकता है। हमें देखने को मिला कि फ्लैश कोई नॉर्मल स्पीड से दौड़ता नहीं है, बल्कि ये बंदा कुछ ही सेकंडों में लाइट की स्पीड को अचीव कर सकता है। और ये बंदा इतनी ज्यादा तेजी से दौड़ता है कि Justice league के कई सारे पावरफुल कैरेक्टर्स भी इसे दौड़ते हुए नहीं देख सकते और ये आधे सेकंड से भी कम टाइम के अंदर पूरी की पूरी सिटी का चक्कर लगा सकता है। और ये चीज हमें कॉमिक में या फिर मूवीज में देखने को मिल चुकी है। और इसके पास में टाइम पावर भी देखने को मिली है, यानी कि ये बंदा अपनी स्पीड का यूज करके टाइम ट्रेवल भी कर सकता है। और इसके बारे में इसकी मूवी के अंदर डिटेल में एक्सप्लेन किया गया था, जहाँ पे फ्लैश पॉइंट में ये बंदा पास्ट में जाके हर एक चीज को चेंज कर देता है, जिसकी वजह से कई सारी गड़बड़ियां भी हो जाती है। तो यहाँ पे अगर इस कैरेक्टर की Battle goku के साथ होती है तो क्या ये goku को नॉकआउट कर पाएगा? देखो goku के पास भी हमें लाइट की स्पीड से ट्रेवल करने की पावर देखने को मिली है, लेकिन goku के कंपैरिजन में फ्लैश के जो पावर लेवल है वो काफी कम है। और अगर आप लोग को ये लगता है कि फ्लैश अपनी टाइम पावर का यूज करके goku के जैसे कैरेक्टर को नॉकआउट कर सकता है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि goku एक ऐसा कैरेक्टर है जो कि फ्लैश से भी ज्यादा तेजी से ट्रेवल कर सकता है और फ्लैश के जैसा कैरेक्टर इसके अगेंस्ट सर्वाइव नहीं कर सकता। अगली कैरेक्टर है वंडर वुमन, जिसके पास हमें ट्रूथ ऑफ लासो देखने को मिला, एक शील्ड देखने को मिलती है और इस स्वॉर्ड का यूज करती है Battle के दौरान। और इसके पास कई हजार सालों का एक्सपीरियंस है Battle का। और इसके पास जो पावर है वो है super human strength, durability, agility, reflexes और ये काफी तेजी से ट्रेवल कर पाती है। आप लोग बोल सकते हो कि साउंड से भी ज्यादा तेजी से ट्रेवल कर सकती है और ये चीज हमें कई बार देखने को मिल चुकी है। ये फ्लाई कर सकती है साउंड की स्पीड से और अपने ट्रूथ ऑफ लासो का यूज करके किसी के माइंड को कंट्रोल कर सकती है, लेकिन जो पावरफुल कैरेक्टर्स होते हैं उनके माइंड को ये कंट्रोल नहीं कर सकती। अब यहाँ पे इन दोनों कैरेक्टर के बीच Battle होती है तो वंडर वुमन एक काफी स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर है goku के अगेंस्ट, जो कि goku के साथ काफी अच्छी Battle कर सकती है। और हो सकता है कि ये Battle काफी लंबी चले, क्योंकि वंडर वुमन की पूरी बॉडी देखने में ऐसी लगती है कि इसकी बॉडी को डिस्ट्रॉय नहीं किया जा सकता, क्योंकि पावरफुल वेपन्स भी इसकी बॉडी पे असर नहीं करते। तो Battle के दौरान वंडर वुमन काफी अच्छी टक्कर देने वाली है goku को, लेकिन इस Battle में 20% ही चांसेस है कि goku को वंडर वुमन अपनी पावर का यूज करके नॉकआउट कर सकती है ट्रूथ ऑफ लासो का यूज करके, लेकिन यहाँ पे 80% चांसेस है कि goku इस Battle को विन करेगा। बाकी आप लोग नीचे कमेंट करके मुझे बताना कि आपको क्या लगता है। अब बात करते हैं Justice league की टीम के सबसे पावरफुल मेंबर यानी कि सुपरमैन के बारे में। इसकी पावर के बारे में तो आपको पता ही होगा कि इसके पास इसके पास हमें super human strength, durability, agility, reflexes देखने को मिले हैं और ये बंदा लाइट की स्पीड से ट्रेवल कर सकता है फ्लाई करते हुए भी। और इसके पास हमें हीट विजन, टेलीस्कोपिंग विजन या फिर एक्सरे विजन की पावर देखने को मिली है और ये बंदा कोल्ड ब्रेथ की पावर को भी यूज कर सकता है। और हमें इसके पास सुपर हियरिंग की पावर देखने को मिली है और ये बंदा सन की एनर्जी से अपनी पावर को इंक्रीज कर सकता है और इसके पास कमाल का हीलिंग फैक्टर है, जिसकी वजह से बंदा अपनी बॉडी को कभी भी रिकवर कर सकता है। अब इन दोनों कैरेक्टर के बीच Battle होती है तो Battle काफी ज्यादा घमासान होने वाली है। ये Battle काफी लंबी चलने वाली है क्योंकि goku को सुपरमैन की वीकनेस के बारे में ज्यादा कुछ नहीं पता होगा और यहाँ पे सुपरमैन को भी goku की वीकनेस के बारे में नहीं पता, तो ये Battle लंबी चलेगी। लेकिन Battle के एंड में जैसे ही goku अपने फुल पोटेंशियल को यूज करता तो ये सुपरमैन को हरा सकते हैं। और Battle के दौरान अगर सुपरमैन अपने आप को हील करने की कोशिश करता सन की एनर्जी से, तो ये बात goku को जैसे ही पता लगी कि goku जो है अपनी पावर का यूज करके यानी कि टेलीपोर्ट होने वाली पावर का यूज करके सुपरमैन को एक ऐसी प्लेस पे लेके जाएगा जहां पे सन की एनर्जी बिल्कुल नहीं आने वाली और ये बंदा कुछ ही मिनटों के अंदर सुपरमैन को वहां पे हरा देगा। लेकिन उसके बाद भी अगर आप लोग देखोगे तो इन दोनों कैरेक्टर में कहीं ना कहीं goku की जो पावर लेवल है वो सुपरमैन से काफी ज्यादा है। तो यहाँ पे मैं goku को पिक करने वाला हूँ। बाकी आप लोग नीचे कमेंट करके मुझे बताना कि आपको क्या लगता है सुपरमैन ज्यादा पावरफुल है या फिर goku ज्यादा पावरफुल है। मैं चाहता हूँ कि आप लोग कमेंट करके बताना, क्योंकि मैं यहाँ पे देखना चाहता हूँ कि ड्रैगन बॉल यूनिवर्स के कितने फैंस हैं। और इसके अलावा अगर आपको वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करके आपके अपने इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको फ्यूचर में ऐसी और भी अमेजिंग वीडियोस देखने को मिलते रहें। तो चलिए फिर मैं मिलूंगा आपसे हमारी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।